नमस्कार, स्वागत है आपका DTW 24 news में। मैं राधा शाह। शिवहर जिले में डूबने के तीन अलग अलग घटनाओं में चार बच्चियां समेत पांच बच्चे डूब गए हैं, जिनमें से चार बच्चे का शव बरामद कर लिया गया है। वहीं एक बच्चा अब तक लापता है। जिले के तरियानी प्रखंड के पोझिया फतहपुर गांव में सरेह जाने के क्रम में डूबने से एक साथ तीन बच्चियों की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि तीनों बच्चियां सरेह में घास लाने जा रही थी। इसी क्रम में गड्ढे में पैर फिसल जाने से गहरे पानी में चली गई। वहीं तरियानी प्रखंड के हरौता दुम्मा में बंगटाही गांव में रघुवंश नहर में डूबने से चौदह वर्षीय एक बच्ची की मौत हो गई। तरियानी के सीओ आर के पासवान ने डूबने से चार लड़कियों की मृत्यु की पुष्टि करते हुए बताया कि सरकारी प्रावधान के अनुसार सभी को सहायता दिया जाएगा। इधर पिपराही प्रखंड के मोहनपुर गांव में 16 वर्षीय फिरोज अंसारी डूब गया है। वह अपने बहन के यहां जा रहा था। इसी क्रम में नाले में पैर फिसल गया, जिससे वह पानी के तेज बहाव में बह गया। उसकी तलाश में एसडीआरएफ की टीम लगी हुई है, लेकिन अब तक बरामद नहीं हुआ है।
हसीना खातून।
और जो है दो, उसका क्या नाम है?
एगो शबनम खातून आ एगो चांद खातून।
ये तो ये हसीना खातून का कितना एज होगा?
इसको उम्र होगा लगभग जो है तेरह चौदह साल।
और उसका कितना है?
वही बारह साल के लगभग में है वो भी।
और एक जो और है उस सब का कितना एज है?
वो भी वो उसका होगा लगभग पंद्रह साल के आसपास में।
घास उस काटने गया है।
घास काटने गया है आ घास काट के पोखरी पर अथी धऽ के बोरा उरा गेलै बकरी के धैचा में हाँ वही से मतलब कि डेरा पर दहा देलै कुल में चल गेलै।
बच्चा सब था। वही में रह गया।
बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए बने रहे DTW 24 news के साथ। और अगर आप हमारे इस न्यूज़ को Facebook पे देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।